Hello student, welcome back to Prabha Law Classes. जी हाँ, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, Uttarakhand Civil Judge की वैकेंसी आउट हो चुकी है। देखिए, जैसे हमने आपसे कल कहा था कि हम इसकी डिटेल में जो चर्चा है वो कल सुबह करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने वैकेंसीज निकाली हैं उत्तराखंड सर्विस सिविल जज जूनियर डिवीज़न की 2021 की। अगर कही जाए तो आवेदन भरने की जो अंतिम तिथि है वो 20 जनवरी 2022 है। इसमें हमने आपको बताया था कि रात्रि 12 बजे तक 20 जनवरी में को आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, यानी कि लास्ट डेट 20 जनवरी रात्रि 12 बजे तक है। उसके बाद आगे इन्होंने कहा है कि फर्जी प्रमाण पत्र अगर आपके होंगे तो आपको डिबार भी किया जा सकता है। हम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीज़ें देखेंगे कि जो हमारे आ, मतलब की हैं, और आप देखने चाहें तो आप पूरे नोटिफिकेशन को आ, देख सकते हैं डाउनलोड करके। अब है रिक्तियों का विवरण। जैसे मैंने आपको कल बता ही दिया था कि हमारी टोटल तेरह वैकेंसी है। तेरह वैकेंसी में से जो हमारी ग्यारह वैकेंसी है वह जनरल के लिए है, एससी और एसटी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, और अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए आपकी एक एक वैकेंसी है। तो हमारे पास कितनी है अदर जो स्टेट वाले हैं, अनारक्षित हैं या फिर जनरल हैं, तो उनके लिए ग्यारह वैकेंसी। इन ग्यारह वैकेंसी में से भी तीन वैकेंसी महिलाओं के लिए रिजर्व है, इसलिए हमारे पास बची आठ वैकेंसी। तो हमें आठ वैकेंसी के लिए फाइट करना है। अगर अनिवार्य शैक्षिक अर्हता की बात हम करें तो भारत की किसी भी विश्वविद्यालय से विधि स्नातक होना चाहिए, देवनागरी लिपि का ज्ञान होना चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज यानी कि basic knowledge of computer operation होना चाहिए। नेक्स्ट अगर बात करें एज की, तो एक जुलाई 2021 को न्यूनतम आपकी जो एज है वो 22 वर्ष होनी चाहिए और एकदम 36 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। वहीं अगर आगे हम चलें तो वैवाहिक स्थिति में यही है कि ऐसा पुरुष अभ्यर्थी यानी कि कोई भी ऐसा कैंडिडेट पात्र नहीं होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां जीवित हैं, या फिर ऐसी महिला पात्र नहीं होगी जिसने किसी ऐसे पुरुष से विवाह किया है जिससे कि एक से अधिक उसकी पत्नी जीवित है। आगे अगर चलें तो हाँ, आवेदन आप कैसे कर सकते हैं? आप W W dot U K P C S dot government dot in पर लॉगिन कर सकते हैं और अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं।
आगे अगर हम और अपनी जो हमारे मतलब की चीज़ें हैं, हाँ यहाँ पे आते हैं शुल्क। यहाँ पे जो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग है उन्होंने लिखा हुआ है कि रोजगार और अर्थव्यवस्था पर पड़े प्रतिकूल प्रभाव को ध्यान में रखते हुए भर्ती के लिए आमंत्रित आवेदन पत्रों हेतु लिए जाने वाले शुल्क के व्यय भार से आवेदकों को मुक्त करने हेतु आवेदन शुल्क न लिए जाने का निर्णय लिया गया, यानी कि इकतीस तीन यानी कि इकतीस मार्च तक जो भी आ, मतलब आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा, इनका मतलब ये है। तो अभी फ़िलहाल क्योंकि दिसंबर हमारा ख़त्म हो ही रहा है, आज लास्ट है दिसंबर, तो इसको देखते हुए ये इसके अंडर ही आ रहा है, यानी कि इकतीस तक जो भी ये फॉर्म वगैरह डालेंगे कोई शुल्क नहीं लेंगे। तो ये फ्री है आपका, फ्री ऑफ कॉस्ट आप फिल कर सकते हैं, कोई इन्होंने आवेदन शुल्क नहीं लिया हुआ है, लिखा हुआ है इन्होंने आवेदकों से आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा। अब हम आगे चलते हैं अपनी और इम्पोर्टेंट जो हमारा है हमसे रिलेटेड उस पर चलते हैं। हम्म हाँ, अब बात आती है मार्किंग कैसे होगी। तो निगेटिव मार्किंग है, देखिए उत्तराखंड जो सिविल जज का एग्ज़ाम है उसमें उत्तराखंड में निगेटिव मार्किंग होती है और कितनी होती है, वन फोर्थ, ठीक है। वन फोर्थ यानी कि अगर आपने कोई एक क्वेश्चन गलत किया है, ठीक है, यानी कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक जो सही है वो आपका क्वेश्चन कट हो जाएगा, यानी कि काट दिया जाएगा। ये होता है आपका one fourth minus marking. Next हम चलते हैं, हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है हम सिर्फ वही डिस्कस करेंगे, अदरवाइज पूरा बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, आप इत्मीनान से पढ़ सकते हैं। देखिए अब ये है कि जो सेंटर हैं आपके वो कहाँ कहाँ हैं। ये है कि उत्तराखंड न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन परीक्षा 2021 हेतु प्रारंभिक परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार यानी कि जो ऑब्जेक्टिव टाइप होगी का आयोजन चौदह नगरों में कराया जाना प्रस्तावित है। उसमें आप देख लें अमरोहा है, ठीक है, अमरोहा है, और आपका ये जो भी आपका नियरेस्ट है आप देख सकते हैं, इसमें जो भी आपका नियरेस्ट हो आप उसमें डाल सकते हैं, आप अपना चूज़ कर सकते हैं एग्ज़ाम सेंटर जहां आपको एग्ज़ाम देना है। अब अगर हम सिलेबस की बात करें तो प्रारंभिक परीक्षा के लिए निर्धारित विषय पाठ्यक्रम यानी कि फिफ्टी क्वेश्चन आपके जो हैं सामान्य ज्ञान से आएंगे और वन फिफ्टी क्वेश्चन आपके आएंगे लॉ से, तो टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चंस आपके आएंगे और टाइम है आपका थ्री आवर।
वहीं अगर इसको देख लें कि सामान्य ज्ञान में क्या क्या होगा तो आपका जो डेली करंट अफेयर्स हो वो, और अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लॉ, आपकी तटस्थता, नवीनतम जो लागू होते हो रहे हैं, जो भी आपके लॉ में न्यू करंट मतलब ऐड हो रहा है लॉ से रिलेटेड, वो आपका कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि पॉलिटी से रिलेटेड आएगा। जो भी लॉ और विकास यानी कि विधि और विकास के जो विधिक मामले हैं, जो भी डिसीजन वगैरह कोर्ट के आते रहते हैं वो। और आगे अगर लॉ में अगर हम देखें तो इसमें हमारा TPA transfer of property, संपत्ति अंतरण अधिनियम है, हिंदू लॉ है, मुस्लिम लॉ है, एविडेंस है, सीआरपीसी है आपका, भारतीय दंड संहिता, आईपीसी है और सीपीसी है आपकी। तो ये है आपका प्री का सिलेबस। मेंस का सिलेबस अगर हम देखें तो ये आपका आपका जो है 150 मार्क्स का आपका वर्तमान परिदृश्य से होता है, भाषा का 100 का होता है, ठीक है। सब्सटैंटिव लॉ का ये हमको बाद में डिटेल से कोई वीडियो बनाएंगे जो मेंस का सिलेबस अच्छे से डिस्कस करेंगे। फिलहाल हमने प्री का देख लिया है, ये है, ये डिटेल में दिया हुआ है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपका मेंस के बाद वाइवा होता ही है, यानी कि इंटरव्यू आपका होता है, ठीक है। नीचे थोड़ा ये इंग्लिश में भी दिया हुआ है सिलेबस में, इसको पढ़ने में कोई प्रॉब्लम हो तो नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करके आप अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं। तो ये थे हमारी नोटिफिकेशन से रिलेटेड नॉलेज। तो best of luck for exam, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिएगा। Okay, take care, thanks for watching.